sab thik ho jayega को इंग्लिश में क्या कहते हैं और ऐसे ही कुछ और सेंटेंसेस को इंग्लिश में कैसे बोला जाता है, ये आज की इस वीडियो में सीख लेते हैं। सब ठीक हो जाएगा को इंग्लिश में आप कह सकते हैं एवरीथिंग will be fine या everything will be all right या everything is gonna be great, यानी कि इन तीनों ही सेंटेंस का एक ही मतलब है कि सब ठीक हो जाएगा, ये सब कुछ बहुत बढ़िया हो जाएगा। या फिर आप कह सकते हैं yes I believe everything will work out in the end, यानी कि मुझे पूरा भरोसा है कि अंत में सब ठीक हो जाएगा। या फिर आप कह सकते हैं एब्सोल्युटली, यानी कि बिल्कुल, there is a positive outcome waiting for us, यानी कि कोई भी पॉजिटिव चीज़ है या जो पॉजिटिव रिजल्ट है वो हमारा इंतज़ार कर रहा है, यानी कि कुछ पॉजिटिव होने वाला है। या फिर आप कह सकते हैं certainly we have the strength to overcome any challenges, यानी कि बिल्कुल हमारे अंदर जो है वो ताकत है कि हम किसी भी चैलेंज का सामना कर सकते हैं या किसी भी मुसीबत से उबर सकते हैं। या फिर आप कह सकते हैं absolutely we are capable of handling whatever comes our way, यानी कि बिल्कुल हम इस चीज़ के लायक हैं, इस चीज़ के योग्य हैं कि हमारे रास्ते में जो भी मुसीबतें आती हैं हम उनसे निपट सकते हैं। या फिर आप कह सकते हैं is there anything I can do to help you through this, यानी कि क्या इसमें मैं तुम्हारी कोई मदद कर सकता हूँ। या फिर आप कह सकते हैं what steps are you taking to ensure that everything will be fine, यानी कि सब कुछ ठीक ठाक हो जाए, सब कुछ बढ़िया से निपट जाए, इसके लिए आप क्या कदम उठा रहे हैं।
अब आप ऐसे ही किसी भी वर्ड का मतलब हिंदी और इंग्लिश में यूट्यूब पर सर्च कर सकते हैं, आपको मेरी वीडियो मिल जाएगी जिसमें आप बिना किसी फालतू बकवास के सीधा उस वर्ड का मतलब समझ पाएंगे। तो ऐसी ही वीडियोस को देखते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें।